स्टेन इनर्जी में थर्ड कई नमेरिकल लियर आको सोजुन चाहे आमरों पोखरा इनवर्चिटीगो 2020 को फाल मा स्वोधेक नमेरिकल हो यदि मेरो वीडियो त्पाहरल आमरों लागचा मैं सीक्रिप्या लाइक कमेंट रहा साथी संग शेर गर दीन होला जब सम्वाई न अल फोर यो क्रोस सेक्शन देखो छा ये स्टील बार वेन इस्ट्रक्ट बाइ 35 केजी मास फलिंग फ्रोम हाइट अफ 100 mm अबोब द टॉप अफ दी बीम एस सोन इन फिगर फिगर पीन हमला देखो छा रा इक भालू 205 जीपी देखो छा जुन चाहे आमरों मोड लास अफ लास सेंटर देखी यहां सम्मा को डिस्टेंश 600 mm बायो जुन मास आमरों खसे गो छा तिया 100 mm को हाइट बाड़ा खसे गो छा रा आमरों क्रोस सेक्शन यहां यास्तो बायो 65 mm इंटो 65 mm को बायो रा आमरों मास चाहां सी वेट निकालना लाए 35 ले लाए 952 ले मल्टिप्लाई गरदा 343.35 नूटन आयो रा हैमरों ले हाइट 100 mm बाड़ा खसा लेको छूं रा लेंथ बाड़ा सई यमियम छा भाजे सी मीटर मा लगदा यहां डिवाइड वाए 1000 गरदा 1.2 मीटर मा आयो यह बने पाछी 205 GpA छा मोडलस अफ इलास्टिसिटी यहला लाए 10 to the power 9 ले मल्टिप्लाई गरणू भाव बन्जे नूटन पार मीटर स्क्वाइर मा जान छा रा मोमेंट आफ इनार सी आ भन्छी रेक्ट्यांगल को केस्मा जयले बनी bdq बाड 12 हुन चा बी 65 बने सी यमि इन केस अफ यह सिम्प्ली सपोरेट भीम भानी सिम्प्ली सपोरेट भीम मा बिच्च मा खच राचंत तो खेस मा इस्टाटिक डिफ्लेक्शन WLQI48EI हुन चा यह पने हमले निकाल निकालदा हुन चा तरह सम्झीदा आए रा एक दम बेस्ट हुन चा रा मोईले के बन्च आए अच्छी तपायर ले यह तो फिगर बनाऊनुस तो यह तैपस आप बी मैक्सिमम मेंडिंग मोमेंट शो प्रडिफ्लेक्शन आए मिलाए ना स्वम मा इस्टेक्चर वन मा इस्टेक्चर टू मा यह तो जीवन भर यह चाहिर आँछ त्यसे ले यह सम्झीदा आरामर उ आए उन्छा रह ती सिंप्ली सपोर्ड विम में यदी UDL छा एस्पान वर्वेंस 5WL को पार फोर भाई 384 यह आई उन्छा वाह आमिलाए अस्टाटिक डिफ्लेक्शन आयो रहामिलाए मैक्सिममम डिफ्लेक्शन यह इस्टेनेस डिफ्लेक्शन चाहिए बंशी इंप्यक निकालने फर्मूला आमिले था छा 1 प्लस रूड अंडर 1 प्लस 2HY static डिफ्लेक्शन 1 प्लस रूड अंडर 1 प्लस 2 इंटू हाइट हमिले कथी हाइट पाटा खसाल रहकु छाहम बंशी 100 mm हाइट पाटा खसाल रहा छहम बंशी यहले मीटर में लगदा 0.1 उन्छा बाई static ड इले- static deflection multiply गरू भानसी, maximum deflection हुँचा रह, bending moment at c, यो case मा केस हुँच्पियार्फ रहा, simply supported Vimma yh bending moment, maximum bending moment बिच्च मा हुँच्छ, रह यसको value के हुँच्पियार्फ रहा वल्बाह 4 हुँच्पियार्फ हुँँछ डवलू लोड चादे शाहमिशंग वेट डवलू वेट हाहमिशंग चादे छा लेंद्ध 1.2 मीटर भायो किन वहने 1200 यम्यम हामिलाई लेंद्ध देव थे और फोर भायो क्यालकुलेट गरनूस 103.005 न्यूटन मीटर आयो हमिलाई बेंदिंग मोमेंट पनी आयो अब स्ट्याटिक बेंदिंग इस्ट्रेस भनसी धिरपल्ड मेंले भनी सके यम्बाई i into y हो क्यों हमिले बेंदिंग इस्ट्रेस भनसी यम्बाई i is equal to sigma by y is equal to e by r थियो हमिले स्वम्मा पोर रागो यहला इनो हेडो शिव दिविटेले हेड़दा sigma चाहिए हमिलाई भनसी y ले cross multiply गरनू परने होंच यम्बाई y into sigma maximum bending moment आमिले पोईले निकाले 103.005 आई moment of energy आपन निकाले गए हों y होनसी neutral axis देखी को distance हामिलाई लिनू परने होंच यो case मा 65 यम्बाई 0.065 यम्बाई देप्थ चाह भनसी यसको आधी neutral axis यादी बिच आड़गा भनसी यसको आधी कतिन जो 0.065 by 2 होनच 0.065 by 2 होनच यत्ति आउछ रा maximum bending stress देखी को आधी यम्बाई बेंडिंग stress चाह भनसी static bending stress लाई impact factor ले multiply गरनू परने होंच यत्ति बेंडिंग stress यत्ति भयो रा impact factor ले multiply गरनू जुन आमिले impact factor पोईले निकाले सके गाचुम गर्दा यत्ति आउछ लत यत्ति गर्णू भाई भानसी यहना खाले नमेरिकल हम्रो सक्क्यो रा यस्तिमा नमेरिकल लेर आउने छुमाईले झाले